CBSE worldz में आपका स्वागत है। तो इस वीडियो में हम class 6 maths का फर्स्ट चैप्टर, इसका नाम है knowing our numbers, उसकी पेज नंबर 22 पे जो try these दी हुई है वो डिस्कस करेंगे। इसमें आपको क्या करना है, Estimate the following products. तो ये जो नंबर आपको दिए हुए हैं इनको आपको मल्टीप्लाई करके वैल्यू बतानी है, उनका प्रोडक्ट निकालना है, लेकिन एग्जैक्ट वैल्यू नहीं निकालनी बल्कि एस्टिमेट निकालना है, यानी कि अंदाज़ा निकाल लो कि लगभग लगभग इनको मल्टीप्लाई करने पे कितना आएगा। और जहाँ पर एस्टिमेट करने की बात आती है, अंदाज़ा लगाने की, लगभग बताने की बात आती है, तो वहाँ पर हम क्या करते हैं, राउंड ऑफ करते हैं। यानी ये जो numbers आपको दिए हुए हैं इनको आपको पहले राउंड ऑफ कर लेना है, उसके बाद मल्टीप्लाई करके वैल्यू बतानी है। तो सवाल ये उठता है, ये जो numbers हमारे पास हैं उनको कहाँ तक राउंड ऑफ करेंगे, टेंस तक राउंड ऑफ करना है, हंड्रेड तक करना है, थाउजेंड तक करना है। तो देखो जनरल रूल जो आपने पढ़ा होगा यहाँ पर दिया हुआ है, वो क्या कहता है, round off each factor to its greatest place, यानी जो भी नंबर आपके पास है जिसे राउंड ऑफ करना है उसकी जो ग्रेटेस्ट प्लेस है, यानी जहां तक मैक्सिमम वो राउंड ऑफ हो सकता है वहां तक आपको करना है। जैसे मान लो एक नंबर हमने लिखा, यही ले लेते हैं 87। तो 87 में ये हमारा वंस प्लेस हो गई, ये टेंस प्लेस हो गई, बस ग्रेटेस्ट प्लेस हमारी टेंस वाली है, 100 वाली प्लेस पे तो कुछ नहीं लिखा हुआ है ना, इसीलिए हम इसे टेंस तक राउंड ऑफ करेंगे। दूसरा नंबर हम ले लेते हैं, ये 313 को ही देख लो। तो यहाँ पर ये हमारा वंस है, ये टेंस है, ये 100, बस इसके आगे 1000 वाली प्लेस पे तो कुछ नहीं है। तो ग्रेटेस्ट प्लेस कौन सी है आपकी, 100 है, सबसे ज़्यादा वाली प्लेस आपकी हंड्रेड्स की है, तो हम हंड्रेड्स तक इसे राउंड ऑफ करेंगे। तो यहाँ पर हमारे या तो दो डिजिट के नंबर हैं, या तो वन डिजिट है, या थ्री डिजिट है। थ्री डिजिट से ज़्यादा नहीं है, इसका मतलब सिंपल ऐसा समझ लो, अगर हमारे पास दो डिजिट है तो उसे हम टेंस तक राउंड ऑफ करेंगे, और अगर थ्री डिजिट नंबर है तो उसे हम हंड्रेड तक राउंड ऑफ करेंगे जब हमको उनका प्रोडक्ट निकालना होता है। जैसे यहाँ पर हमको करना है तो इसी तरह से हम चलेंगे, ठीक है। तो ये बात हो गई। अब राउंड ऑफ का क्या मेथड होता है, क्या रूल होता है, आपने पहले पढ़ा होगा। मैंने दो मेथड्स आपको बताए थे, एक शॉर्टकट मेथड भी मैंने बताया था। अगर वो आपने वीडियो नहीं देखी तो पेज नंबर 20 भी जो try these दी हुई है उसको मैंने उस शॉर्टकट मेथड से बताया है, तो वहाँ से आप देख सकते हो, अच्छे समझ सकते हो। यहाँ मैं अगर आपको शॉर्ट में बताना चाहूँ तो चलिए शॉर्ट में से समझ लेते हैं कैसे हम राउंड ऑफ करते हैं। उसके बाद मैं आपको एक एक राउंड ऑफ करके नहीं बताऊंगा, डायरेक्ट ही बता दूंगा राउंड ऑफ करके ये क्या आएगा। जैसे हम इसी 87 को ले लेते हैं, इसको हमको राउंड ऑफ करना है नियरेस्ट टेंस तक। तो जहां तक राउंड ऑफ करना है, टेंस तक करना है, तो टेंस वाली प्लेस पे कौन है, आपको होगा 8 है। तो 8 तक हमको राउंड ऑफ करना है, तो 8 से पहले यानी वंस वाली प्लेस पे कौन सा नंबर है ये देख लो। अगर जहां तक राउंड ऑफ करना है उससे पहले आपका 1 2 3 4 इनमें से कोई डिजिट लिखी हुई है तब हमारा क्या रहेगा, सेम। यानी जहां तक राउंड ऑफ करना है 8 तक करना है ना, तो 8 में कोई भी चेंज नहीं करेंगे। लेकिन अगर हमारा लिखा है 5 6 7 8 या 9, इनमें से कोई डिजिट लिखी हुई है तो हम जहां तक राउंड ऑफ करना है उसमें प्लस वन कर देंगे। तो 87 में देख रहे हो 7 में हमारा क्या होगा, हम प्लस वन कर देंगे, यानी इस 8 में हम 1 प्लस कर देंगे तो 9 बन जाएगा। और उससे राइट साइड जो भी numbers होंगे, जितने भी डिजिट हैं, उन सबको 0 बना लेंगे। तो 8 के बाद राइट साइड हमारा सिर्फ एक डिजिट है जो कि 7 है, तो 0 बना लेंगे, यानी 87 राउंड ऑफ होके 90 बन जाएगा।
इसी तरीके से हम 313 को भी देख लें, वही रूल लगाएंगे। यहाँ पर ग्रेटेस्ट प्लेस कौन सी है, 100 वाली है। 100 वाली प्लेस पे कौन सी डिजिट है, आप कहोगे 3 है। तो ये देख लो 3 से पहले यानी टेंस वाली प्लेस पे कौन सा डिजिट है, 1 है। तो 1 के केस में हम क्या करते हैं, सेम रखते हैं, यानी 3 हमारा 3 ही रहेगा और उसके राइट साइड जितनी भी डिजिट है सबको 0 बना लो। उसके बाद 1 है, इसको 0 बना लिया, उसके बाद हमारा 3 है, इसको 0 बना लिया, यानी 313 राउंड ऑफ होके हमारा 300 बन जाएगा। इस तरीके से बी वाले पार्ट में 9 देख सकते हो, 9 राउंड ऑफ होके क्या बनेगा, ये तो बिल्कुल सिंपल वाला रूल है कि अगर 1 2 3 4 है तो राउंड ऑफ होके 0 बन जाता है, 5 6 7 8 9 है तो राउंड ऑफ होके हमारा 10 बन जाता है, तो 9 हमारा 10 बन जाएगा। 795 की बात कर लें, ये राउंड ऑफ होके क्या बनेगा, 100 वाली प्लेस पे हमारा 7 है, 7 से पहले देख लो कौन सी डिजिट है, 9 है। 9 में हम क्या करते हैं, प्लस 1 करते हैं, तो 7 में प्लस 1 करेंगे, जहां तक राउंड ऑफ करना है उसमें प्लस करना है, ये ध्यान रखना। और 7 में प्लस 1 करोगे तो 8 हो जाएगा। उसके बाद दो डिजिट है हमारी 9 और 5, इन दोनों को 0 बना लेंगे, यानी 795 राउंड ऑफ होके हमारा 800 बन जाएगा। ठीक है, आई थिंक इतना बहुत है, आप समझ गए हो किस तरह से राउंड ऑफ करते हैं। तो चलिए हम अपना क्वेश्चन करते हैं। तो पहले हम ये लिखेंगे कि 87 को हम टेंस तक राउंड ऑफ कर रहे हैं, तो नियरेस्ट टेंस तक राउंड ऑफ करेंगे तो 87 क्या बन जाएगा, मैंने आपको करके बताया कि 90 बन जाएगा। इसी तरीके से 313 को कहाँ तक राउंड ऑफ करेंगे, ये 3 डिजिट है तो इसे हम 100 तक राउंड ऑफ करेंगे। मैक्सिमम वाला देखते हैं, ग्रेटेस्ट वाला देखते हैं, नियरेस्ट 100, तो क्या बन जाएगा ये, ये भी मैंने आपको सॉल्व करके बताया कि ये 300 बन जाएगा। अब आपको एस्टिमेटेड प्रोडक्ट बताना है तो यही आप लिख दोगे। एस्टिमेटेड प्रोडक्ट क्या होगा, ये 90 हो जाएगा, मल्टीप्लाई कर देंगे 300 से। तो हम कैसे मल्टीप्लाई करते हैं, अगर ऐसे नंबर है जिनके लास्ट में ज़ीरो आ रहा है तो जो नंबर नंबर वाला हिस्सा है यानी लास्ट के ज़ीरो को पहले हटा दो, बाकी जो बच रहे हैं उनको मल्टीप्लाई कर लो, यानी 9 और 3 मल्टीप्लाई हो जाएगा, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, और उसके बाद 9 के साथ एक ज़ीरो था यहाँ पर तो वो लगा दिए, दो ज़ीरो यहाँ पर था तो दो ज़ीरो हमने यहाँ लगा दिया, तो इसका आंसर हमारा 27,000 हो जाएगा। तो इस तरह से पूरा आपको लिख के बताना है। अब चलिए हम बी वाला पार्ट कर लेते हैं। तो जैसे मैंने आपको ऊपर बताया उसी तरीके से आपको पूरा लिखना है। कहाँ तक राउंड ऑफ करेंगे मैं यहाँ पर शॉर्ट में बता देता हूँ कि 9 को हम नियरेस्ट टेंस तक राउंड ऑफ करेंगे तो 9 हमारा क्या बन जाएगा, 10 बन जाएगा। इसी तरीके से आप ये लिखोगे rounding off 795 to nearest, ये 3 डिजिट है तो हम हंड्रेड तक राउंड ऑफ करेंगे और ये क्या बन जाएगा हमारा 800 बन जाएगा। इसी तरीके से लिखोगे एस्टिमेटेड प्रोडक्ट, मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ यहाँ पर, तो क्या हो जाएगा 10 मल्टीप्लाई बाई 800, तो ये हमारा 8000 आ जाएगा। तो सी वाला पार्ट देख लेते हैं। यहाँ पर भी उसी तरीके से जैसे मैंने आपको बताया पूरा लिखोगे। 898 को नियरेस्ट 100 तक राउंड ऑफ करेंगे, 785 को भी नियरेस्ट 100 तक राउंड ऑफ करेंगे क्योंकि ये तीनों ही 3 डिजिट के हमारे हैं। तो 898 राउंड ऑफ होके हमारा ये 900 बन जाएगा, मल्टीप्लाई बाई 785 राउंड ऑफ होके एट हंड्रेड बन जाएगा, नाइन एट ज़ा सेवेंटी टू होता है और दो ज़ीरो यहाँ का, दो ज़ीरो यहाँ का, यानी टोटल फोर ज़ीरोज़ हमारे लग जाएंगे। यहाँ कॉमा यहाँ कॉमा, यानी सेवन लाख ट्वेंटी थाउजेंड इसका आंसर आ जाएगा। इसी तरह से डी वाला पार्ट करेंगे हम। आप स्टेटमेंट लिखोगे rounding off nine fifty eight to nearest hundred, तो nine fifty eight round off होके क्या बनेगा, चलिए इसे मैं करके बता देता हूँ कि जो हमारा नाइन फाइव एट है वो कैसे राउंड ऑफ होगा। हंड्रेड प्लेस पे हमारा नाइन है, तो ये देख लो कि नाइन से पहले कौन सी डिजिट है, फाइव है, और मैंने आपको बताया था अगर five six seven eight nine में से है तो प्लस वन कर देंगे, यानी ये जो नाइन है इसमें प्लस वन करोगे तो क्या हो जाएगा, टेन हो जाएगा। और उसके बाद जितनी डिजिट है सबको ज़ीरो बना लो, यानी नाइन के बाद फाइव और एट है तो दो ज़ीरो हम लगा लेंगे, तो हमारा nine fifty eight round off होके थाउजेंड बन जाएगा। तो थाउजेंड मल्टीप्लाई बाई, इसी तरह आप लिखोगे अगली लाइन में rounding off three hundred eighty seven to nearest hundred, तो थ्री हंड्रेड एट्टी सेवन का राउंड ऑफ करोगे तो उसी रूल के हिसाब से आपका ये फोर हंड्रेड हो जाएगा, और जब मल्टीप्लाई करोगे तो फोर और फाइव जीरोज़ के साथ हैं तो ये इस तरह से हो जाएगा, यानी ये फोर लाख हमारा आंसर आ जाएगा। अब इसमें आगे क्या कह रहा है, make five more such problems and solve them. तो इस तरह से आपने जैसे चार क्वेश्चंस किए ना, इस तरह से पांच और क्वेश्चन बना लो और उनको सॉल्व करो, यानी अपने मन से कोई भी नंबर मान सकते हो और उसके बाद आपको सॉल्व करना है। तो ये कुछ नंबर्स हैं, इनको मैंने अपने मन से माना है और इसे सॉल्व करके यहाँ पर वैल्यू लिखी हुई है। तो चाहे तो आप अपने मन से कोई नंबर मान सकते हो या यहाँ पर जो ब्लैक कलर से नंबर्स लिखे हुए हैं इनको आप नोट डाउन कर लो और फिर आप उसे पूरा जैसे मैंने बताया है किस तरह से लिखना है, राउंड ऑफ करके बताना है, फिर सॉल्व करना है, उस तरह से कर लो। नहीं तो यहाँ पर मैंने देखो आंसर ही बता दिया है कि ये जो नंबर्स हैं इनको राउंड ऑफ करोगे तो क्या आएगा, ये ब्लू कलर से लिखा हुआ है और जो फाइनल आंसर है वो रेड कलर से लिखा हुआ है। तो इसका चाहो तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। तो ये हमारी try these यहाँ पर कंप्लीट हो गई।
इस चैप्टर की और वीडियोस अगर आपको देखनी है तो इस तरह से आपका मोबाइल होगा, वीडियो प्ले हो रही होगी। पहले तो वीडियो को लाइक कर लो, इधर लाइक का बटन है, और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, उसके बगल में एक बेल का आइकन होगा, उस पर क्लिक करके और पे क्लिक कर दोगे तो जब भी नई वीडियो आएगी आपको मैसेज आ जाएगा। अब वीडियो के नीचे डाउन एरो का सिंबल होगा, उस पर आपको क्लिक करना है। स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पर इस चैप्टर की जितनी भी वीडियोस हैं सबका लिंक आपको मिल जाएगा। Part one, part two, part three इस तरह से करके है। तो जो पार्ट वाली वीडियो आपको देखनी है उसके साथ में जो ब्लू कलर से लिंक है उस पर क्लिक करोगे तो वो वाली वीडियो प्ले होने लगेगी। और नीचे आओगे तो यहाँ पर मैंने चैप्टर वाइज भी प्लेलिस्ट बना दी है, यानी जिस चैप्टर की आपको वीडियो देखनी है, जिस चैप्टर वन है इसके साथ में जो ब्लू कलर से लिंक है उस पर क्लिक करोगे तो चैप्टर वन की जितनी भी वीडियोस हैं वो सारी यहाँ पर ओपन हो जाएगी।